मैं यूरी पांडे ये विडियो बॉजे जितने भी इमेल आते हैं उनमें सबसे ज़्यादा तो होते हैं लाइकिंग कन्फरमेशन वाले कि वो मुझे पसंद करती है यानि इस बात में कन्फ्यूज रहते हैं और मुझे तोड़ा अजीब लगते हैं कि यार मतलब इतने सारे इसी कन्फ्यूजन में जी रहे हैं कि वो उनको पसंद करती है यानि बट खेर कन्फ्यूजन होना ओव्यस है बट सम्टेम्स ये कन्फ्यूजन सिर्फ आपके माइंड में होता है उनके बीएवियर में ऐसा कुछ नहीं होता है और चलो अब हिंस तलाशते हो तो नॉर्मल ग कोना ऐसे करने लगे तो बात मुश्किल हो जाता है अब कैसे समझोगे तो मैं कुछ साइन बताऊंगी जिससे आप ट्राइ करना समझने का So if you would like to be part of my YT fam you can follow these steps Click here to subscribe and press the bell icon then you will never miss my new update Number one, it's her shyness or disinterest अब बताई क्या वो मुझे देखती है तो इसका मतलब वो मुझे पसंद करती है देखनी के भीना अलग-अलग तरीके होता है If she is noticing you, it's a good sign But वो notice कर रही है क्योंकि वो तुमको पसंद करती है ऐसा नहीं है She is noticing you, क्योंकि आप noticeable हो या तुमारी हरकत है noticeable है So it's not her, it's you, जो आपके mind को confuse कर रहा है अगर वो आपको गुस्से से देखती है या observing way में देखती है तो इसका मतलब यह नहीं है कि वो आपको पसंद करती है लेकि वो घूर के जा रही है ऐसे तो फिर आप भी उनको गुस्से से देखो है सकर के But अगर आप किसी और से बात कर रहे हो या ग्रूप में कुछ बता रहे हो और उस वक्त वो आपको देखे और देखते हैं आपके बातों को ध्यान से एक्टम चाओ से सुनें और उसके चेहरे पर खुशी हो Then you can think She might be interested in you Number 2 Her face अपनी notice किया होगा कि जितनी भी shy girls होती है वो simple रहना पसंद करती है Especially अपने face को simple रखती है क्योंकि उनको लगता है कि अगर मैं जादा make-up करूँगी या खुद का style करूँगी तो लोगों का ध्यान मेरी तरफ जाएगा जो कि उनको नहीं चाहिए because they are shy so they don't want anyone's attention but जब वो किसी को पसंद करती है तो वो अपने face को थोड़ा सा सजाती है काजल या लपाम या जो भी उनको पसंद है एक दो चीज़ें लगाती है अपने comfort zone से भी बाहर नहीं जाती है ताकि वो लोगों के नजर में भी नहीं आए और उनको आपका भी थोड़ा सा उन पर ध्यान जाय करके so they be like excuse me I did this tiny shit on my face which I normally don't like doing number three offering help लड़कियां बिना मांगे किसी की help नहीं करती है especially shy girls उनको तो मतलब ऐसा रहता है कि वो किसी से बात करने से भी बचती है तो ऐसे में अगर वो आपको help offer कर रही है आगे से like बारिश में umbrella या फिर exam में pen देना हमको तो मांगने से में नहीं मिलता था तो अगर वो ऐसा कर रही हैं तो it's not insanity, it's a sign number four she stays until you leave classroom खाली हो गया, सब चले गया फिर भी वो आपके निकलने के बाद निकलती है या आपके साथ निकलती है friends का group बात करते करते आगे बढ़ गया और वो आपके लिए रुकी होई है तो ये अजीबियत नहीं है, उसकी liking है जो वो थोड़ा सा extra work आपके साथ बिताने के लिए वेट करती है अगर वो आपके message का reply नहीं कर रही है तो वो शर्मा नहीं रही है उसको interest नहीं है reply करने में इसलिए नहीं कर रही है अगर आप उनको call कर रहे हो और वो pick नहीं कर रही है तो हो सकता है कि वो थोड़ा shyness की वज़े से नहीं call pick कर रही होगी but if she likes you तो वो उसी वाप call back करेंगी ऐसे चार उंदेन या एक हफते तक टालते नहीं रहेंगी आपको call करना अगर वो टाल रही है तो यह उनके शर्म नहीं आपकी तरफ disinterest रहा होगा number six she wants to talk to you but उनके पास कुछ नहीं है बात करने को और यह पता चल जाता है जब वो एक-एक word के reply करती है तो ऐसा पला जारने type के reply कर रही है कि हाँ चल कर दी reply मरब या तो फिर वो सहम सहम के सोच सोच के थोड़ा-थोड़ा reply कर रही है मतलब she is there just for you या तो फिर वो conversation छोड़-छोड़ के भागशा रही है अगर वो आपसे argue करना avoid करती है shy girls वैसे भी कम बात करती है पर पॉसिबल है कि वो आपको पसंद करती है अगर वो आपसे बात-बात पे argue नहीं करे तो मतलब if she talks less and argue more तो बात ऐसा है कि उनको आपसे बात करने में interest नहीं है इसलिए नहीं करती है इसलिए आप दोनों की argument हो जाती है नमबर एट घपरा जाती है shy girls जिस बंदे को पचंद करती है वो बंदा उनको अगर देख ले या notice कर ले तो एकदम से उनका संतुलन तहस्नेस हो जाता है मतलब वो ऐसे घपरा जाती है जैसे उनसे कोई गलती हो गई हो तो इस बेटर कि आप उनके actions को देख देख कर confused होने की बजाए इन major sign को समझो और decision लो क्योंकि जितने वक तक आप उनमें उल्जेर होगे सोचतर होगे उनके बारे में तो जादा chances है कि आपकी जो feeling से उनके तरफ वो बढ़ती जाए so be smart and don't waste your time on any girl who is not interested in you और अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको like कर दो, share कर दो और comment करके बताओ कि कैसा लगा और instagram और facebook पर मुशको follow कर लीजेगा love you all